Welcome back to our channel. This video is going to be a job related video. आज का वीडियो जॉब्स से रिलेटेड रहने वाला है। तो आज की इस वीडियो में एक नई भर्ती के बारे में आपको बताऊंगा जो कि कर्मचारी राज्य बीमा निगम या E S I C employees state insurance corporation के अंदर निकली हुई है। तो कौन-कौन सी पोस्ट हैं ये आपको बताने वाला हूँ। हाँ, उससे पहले ये बता दूं कि ये जो वैकेंसीज़ हैं टोटली इंटरव्यू बेस्ड पे ये भरी जानी है, कोई भी रिटन एग्ज़ाम इसमें नहीं रहने वाला। और इसकी जो लोकेशन रहेगी वो होगी फरीदाबाद के अंदर। तो जो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है इस जानकारी को जानने के लिए तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको मिलते रहें। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। ये देखिए, कर्मचारी राज्य बीमा निगम, ये जो है ई एस आई सी जिसको हम एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन के नाम से जानते हैं, एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है। तो इस ऑर्गेनाइजेशन में कुछ वैकेंसीज निकली हुई हैं जो कि purely walk in interview basis पे है। तो यहाँ पे जो इंटरव्यू की डेट है दस ग्यारह दो हज़ार बीस को इंटरव्यू होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो जो वैकेंसीज निकली हुई हैं, एक है एस आर यानी कि सीनियर रेजिडेंट की वैकेंसी है, दूसरा है S R against G D M O, दूसरा है senior resident against G D M O, ये वन ईयर, ये थ्री ईयर, ठीक है। तो ये वैकेंसीज निकली हुई हैं। ये यहाँ पे ब्रांचेज हैं एनेस्थेसिया में, जनरल मेडिसिन में, ठीक है, ओ बी जी के अंदर, पेडिट्रिक्स के अंदर, T B and chest disease के अंदर ये। तो इस तरह से ये डिवाइड किया गया है कैटेगरी वाइज। और इस टेबल के अंदर आप देख सकते हैं कि किस ब्रांच के अंदर कितनी वैकेंसीज यहाँ पे दी गई हैं। तो इसके लिए अगर हम बात करें कि इसका जो इंटरव्यू होगा वो होगा दस ग्यारह दो हज़ार बीस को शार्प नाइन ए एम पे आपको पहुंचना है। कहाँ पे? E S I C medical college and hospital N H three N I T Faridabad में, ठीक है। अब वह क्या क्या आपको लेके जाना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे चाहिएंगे, वो उसकी अगर डिटेल आपको देखनी है तो आप W W W dot E S I C dot N I C dot in को भी विजिट कर सकते हैं। और इसके लिए जो बेसिक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जो डिटेल दी गई है ये देखिए यहाँ पे senior resident for tenure of three years subject to renewal extension every year, यानी तीन साल के लिए इनको रखा जाएगा। तो यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप देखेंगे कि पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए कंसर्न स्पेशलिटी के अंदर किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, और एक वैलिड एम सी आई रजिस्ट्रेशन आपका होना चाहिए, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया का जो रजिस्ट्रेशन होता है वो होना चाहिए। और candidate already completed three years tenure as S R in any government organisation need not apply. जो पहले से तीन साल का ये टाइम पीरियड के लिए जॉब कर चुके हैं उनको दोबारा से अप्लाई करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। एज लिमिट यहाँ पे फोर्टी फाइव ईयर्स दिया गया है, ठीक है। इसके अतिरिक्त रिलैक्सेशन मिलने वाली है S C S T O B C candidate को।
उसके बाद senior resident against vacant post of general duty medical officers for one year, जो एक साल के लिए जिनको रखा जाना है जी डी एम ओ के लिए, तो उनके लिए भी 45 इयर्स मैक्सिमम एज लिमिट है। पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा या डिग्री होना चाहिए कंसर्न स्पेशलिटी के अंदर किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से। और इसके लिए जो पे स्केल है बहुत अच्छा पे स्केल है दोनों ही वैकेंसीज के लिए। अगर हम वन ईयर वाले पोस्ट की बात करें तो एक लाख एक हज़ार इसमें सैलरी आपको मिलने वाली है पर मंथ, ठीक है। अगर हम सीनियर रेजिडेंट थ्री इयर्स वाली जो पोस्ट की बात करें तो सतासठ हज़ार सात सौ रुपये सैलरी इसके अंदर दी हुई है, plus N P A other allowances जो भी होंगे as per the government rules वो आपको मिलेंगे। अप्लाई कैसे करना है? Eligible and desirous candidates along with their application filled, जो भी एप्लीकेशन फॉर्म आप डाउनलोड करेंगे वो जो एनेक्सर ए के अंदर दिया गया है, तो उसको लेके आपको वॉक इन इंटरव्यू के लिए जाना है 10 नवंबर 2020 को, जो भी गिवन एड्रेस है उस पर। साथ ही आपको two recent passport size photographs लेके जाने हैं along with one set of attested photocopies and original of testimonials, जो जो भी अपने आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी आपको लेके जाने हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, vacancies are likely to change depending upon actual requirement at the time of interview. MCQ type test भी हो सकता है आपका। एप्टीट्यूड एंड जो knowledge in teaching subject will form the basis for interview for the post of tutor at 11 A M on the date of interview on the discretion of selection board. ये देखिए यहाँ पे क्या है कि अगर बहुत सारे कैंडिडेट्स वहाँ पे चले जाते हैं 11 बजे जो जाएंगे तो उनका एक एमसीक्यू छोटा सा वहाँ पे कंडक्ट करवा लिया जाएगा ताकि उनको शॉर्ट लिस्ट कर सकें, क्योंकि जितनी वैकेंसीज हैं तो उसका मैक्सिमम थ्री रेशो कैंडिडेट्स को ही जो वहाँ पे इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो ये इसका जो है बेसिक डिटेल्स है इस जॉब एडवर्टाइजमेंट के बारे में। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही इस तरह के अपडेट्स पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। आज के इस वीडियो में इतना ही। एक ऐसे ही नए वीडियो नए कंटेंट के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।